सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। सो फाइनली Oppo वालों ने अपने Oppo Reno 11 Pro के अंदर ColorOS 14 based on Android 14 का new stable update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इस अपडेट का Full Review देने वाला हूं दोस्तों, जिसमें आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसके अलावा और क्या कुछ न्यू चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप सारे कुछ बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स बग्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर आप देखेंगे आपको ColorOS 14 के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo Reno 11 Pro का मॉडल नंबर CPH2607 देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको 14.0.0.304 का न्यू अपडेट देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है वो लगभग एक जीबी के आसपास का ये अपडेट देखने को मिलता है। और ये आपको ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 14 के अपडेट के साथ फिफ्थ फरवरी 2024 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए सिस्टम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो सिस्टम परफॉर्मेंस है आपको काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिलता है। यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे-मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरी की पूरी सिस्टम परफॉर्मेंस और सिस्टम यूआई को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ सिस्टम परफॉर्मेंस और बेटर यूआई देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी इम्प्रूव और स्टेबल किया है, जिससे कि जो speed, battery life, apps opening closing, animation, stability वगैरह जो है आपको काफी स्मूथ और बेटर देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों किसी किसी यूजर का जो ब्लूटूथ कनेक्शन है वो प्रॉपर वे में वर्क नहीं करता था, तो यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्शन के स्टेबिलिटी को और भी इम्प्रूव और स्टेबल किया है, जिससे कि अब आपको बेटर ब्लूटूथ कनेक्शन और प्रॉपर ब्लूटूथ पेयरिंग देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप कार कनेक्ट वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर जो ब्लूटूथ है वो प्रॉपर वे में वर्क नहीं करता था, जिसकी वजह से ब्लूटूथ के थ्रू कार जो है कनेक्ट नहीं हो पाता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप कार कनेक्ट फीचर्स को यूज करते हैं तो उस टाइम पर ब्लूटूथ जो है प्रॉपर वे में वर्क करता है, जिससे कि आपका कार कनेक्ट प्रॉपरली देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप वेदर ऐप्स ओपन करते हैं तो उस टाइम पर प्रॉपर वे में वेदर का डिटेल जो है शो नहीं करता था, तो उस ऐप्स को यहाँ पर काफी ज्यादा इम्प्रूव और स्टेबल किया है, जिससे कि अब आप वेदर ऐप्स यूज करते हैं, ओपन करते हैं तो आपको वेदर का डिटेल जो है प्रॉपर वे में देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो ऐप्स के अंदर ही यहाँ पर दोस्तों अगर आप फोटो ऐप्स या गैलरी ऐप्स को यूज करते हैं तो उस टाइम पर फोटो ऐप्स में फोटो जो है प्रॉपर वे में डिस्प्ले नहीं होता था, कुछ कुछ सिचुएशन में ब्लैंक देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप photo apps, gallery apps use करते हैं तो आपको प्रॉपर वे में फोटो, इमेज वगैरह, वीडियो वगैरह जो है शो होता है। पहले ये कुछ कुछ सिचुएशन में ब्लैंक देखने को मिल जाता था, तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग फिक्सेस की तो वो आपको मिलता है दोस्तों वीडियो प्लेबैक में। यहाँ पर दोस्तों अगर आप प्राइवेट शेप में वीडियो वगैरह स्टोर करके रखते हैं, वो वीडियो जो है प्ले नहीं होता था, ऑन नहीं होता था, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप प्राइवेट शेप में वीडियो वगैरह रखते हैं और उसको प्ले करते हैं तो आपको प्रॉपर वे में वर्किंग देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन को यहाँ पर और भी इम्प्रूव और स्टेबल किया है। पहले दोस्तों मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन बार बार अप डाउन होता था, कुछ कुछ सिचुएशन में प्रॉपरली कॉल वगैरह नहीं हो पाता था, तो यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन को इम्प्रूव और उसके स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि आपको बेटर मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन में जो प्रॉब्लम था अप डाउन वगैरह का, उसकी वजह से जो पावर कंजम्पशन है वो काफ़ी ज़्यादा लेता था, जिसकी वजह से बैटरी ड्रेनिंग काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता था। तो यहाँ पर नेटवर्क जो है काफ़ी ज़्यादा पावर कंज्यूम करता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको प्रॉपरली वर्किंग देखने को मिलता है नेटवर्क जो है। साथ ही जो नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा पावर कंज्यूम करते थे उस प्रॉब्लम को भी यहाँ पर सॉल्व कर दिया है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर अगर दोस्तों आप कैमरा से फोटो वीडियो वगैरह निकालते हैं, लेते हैं, तो उस टाइम पर आपको प्रॉपर वे में कैमरा जो है रिस्पॉन्स नहीं करता था, क्लिक वगैरह प्रॉपर वे में नहीं होता था, किसी मोड में स्विच करने पर लेगिंग वगैरह देखने को मिलता था। तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोटो वगैरह निकालते हैं तो आपको बेटर फोटोग्राफी एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर आप मेन कैमरा से फोटो वगैरह खींचते हैं तो उस टाइम पर स्किन टोन जो है प्रॉपर वे में सही नहीं आता था। साथ ही पोर्ट्रेट वगैरह फोटो लेते थे तो उस टाइम पर भी स्किन टोन में प्रॉब्लम फेस होता था, तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों मैं काफी सारे फोटो वगैरह दिखा रहा हूँ जिसमें आपको बेटर स्किन टोन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर स्किन टोन के प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप नाइट में फोटो वीडियो वगैरह निकालते हैं तो उस टाइम पर यहाँ पर क्वालिटी जो है काफी खराब देखने को मिलता था, नॉइस वगैरह काफी ज्यादा देखने को मिलता था, तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, इम्प्रूव किया है, जिससे कि अब आपको नाइट में फोटो वीडियो वगैरह निकालते हैं तो आपको प्रॉपर वे में फोटो और वीडियो देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं काफी सारे फोटो वगैरह दिखा रहा हूँ जो कि नाइट में लिया गया है, आपको काफी बेस्ट फोटो देखने को मिलता है। यहाँ पर क्वालिटी को काफी ज्यादा इम्प्रूव किया है। अब दोस्तों बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले से काफी बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। पहले दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में काफी ज्यादा बैटरी कंज्यूम करते थे, कुछ कुछ थर्ड पार्टी काफी ज्यादा बैटरी कंज्यूम करते थे, जिसकी वजह से बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम काफी ज्यादा देखने को मिलता था। तो उन सभी प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर रिस्पांस के साथ प्रॉपर वे में बैटरी बैकअप और बैटरी यूजेस देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों जो चार्जिंग स्पीड है वो भी यहाँ पर सही देखने को मिलता है। यहाँ पर चार्जिंग स्पीड की कोई भी प्रॉब्लम शो नहीं होता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों गेमिंग एक्सपीरियंस को काफी इम्प्रूव किया है। अब दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं, तो आपको प्रॉपर वे में स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो उस टाइम पर आपको हल्का जीटर इशू और किसी किसी टाइम पर फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू भी देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप नॉर्मल कंडीशन में गेम खेलते हैं तो आपको प्रॉपर और स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिल जाता है।
अब दोस्तों बात की जाए Oppo के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो इसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel का लिंक जो है ऐड कर दिया है। आप वहां पर जाकर अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ColorOS 13 एंड ColorOS 14 के काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप ColorOS 14 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करते हैं तो आप केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। हो सकता है दोस्तों आपको ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो आप अपने रिस्क में केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। अगर ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह आता है तो वो आपकी जवाबदारी होगी। तो ये रहा दोस्तों इस अपडेट का Full Review. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।